नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Bank Nifty की, जिसकी एक्सपायरी है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अक्टूबर को। अभी आपकी स्क्रीन पे जो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में जिस तरीके की मूवमेंट रही है उसको पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे दिखाया गया है और इसको देखते हुए जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हमें समझ में आएंगे उन पर हम बात करेंगे और आगे का व्यू समझने की कोशिश करेंगे कि कौन से लेवल्स हैं जिस पर हमें बाइंग या सेलिंग करनी चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं Bank Nifty पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के साथ। दोस्तों, जैसा कि मार्केट ओपन होने से पहले ये एक्सपेक्टेड था कि एस जी एक्स निफ्टी में काफ़ी ऊपर के प्राइसेस पे ट्रेड चल रहा है, तो एक ऊपर में गैप अप ओपनिंग होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस थे। निफ्टी में एक हंड्रेड पॉइंट की एक गैप अप ओपनिंग तो नज़र ही आ रही थी, तो Bank Nifty में भी एक ऐसे चांसेस थे कि मार्केट जो है वो ऊपर की तरफ ओपन हो सकता है और बिल्कुल वैसा ही हुआ। Bank Nifty ने एक तेज़ी दिखाई, जो तेज़ी शुरू से ही कंटिन्यू रही, मार्केट ऊपर की तरफ गया और वहाँ पर थोड़ा सा एक मार्केट ने स्टेबल होने की कोशिश करी, थोड़ा कंसोलिडेशन को टाइम दिया, पर धीरे धीरे ये मार्केट एक ऊपर की तरफ बढ़ता चला गया और जिसमें हमने ये देखा कि जो क्लोजिंग है वो चौबीस हज़ार तीन सौ के ऊपर हुई है। तो एक इस तरीके का ट्रेंड बना रहा। <clears throat> मार्केट में जो तेज़ी थी वो पूरे के पूरे दिन बरकरार रही। आइए थोड़ा सा टाइम फ्रेम बढ़ाते हैं, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे देखते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड अभी हमें नज़र आ रहा है। यहाँ हम अगर नज़र डालें तो मार्केट एक इस तरीके से एक डाउन ट्रेंड में था। ये मैं बात कर रहा हूँ थर्सडे की। फिर फ्राइडे को हमने देखा है गैप अप ओपनिंग के साथ थोड़ा सा एक स्टेबल एक स्ट्रेंथ दिखी हमें थोड़ी सी मार्केट में, पर ये हमारा बाइंग का एक क्लियर कट लेवल नहीं था। मैंने आपको बताया था twenty four thousand one seventy five level ज़रूर काफ़ी ऊपर था, पर एक सेफ लेवल था। आ, उसके ऊपर ये प्राइस आया, थोड़ा सा इसने यहाँ पर सस्टेन किया और अभी करंटली ये चौबीस हज़ार तीन सौ बाईस का ये ट्रेड दिखा रहा है। तो इस तरीके से देखिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ Bank Nifty में जो एक ओवरऑल जो व्यू है वो आपको डेली चार्ट्स पे और फोर, फोर आवर्स चार्ट पे यहाँ पर आपको थोड़ा सा क्लियर होगा कि अल्टीमेटली इसका ट्रेंड कैसा है, बाइंग का, सेलिंग का, या फिर थोड़ा कंसोलिडेशन में चल रहा है। तो उन दोनों टाइम फ्रेम पे आप देखकर ये समझ पाएंगे कि अल्टीमेटली ट्रेंड जो है वो तो ऊपर का ही है। इंट्राडे में आपको कौन से लेवल का ध्यान रखना है, कौन से का नहीं, उनको देखकर अभी हम थोड़ा समझते हैं कि अब कल के लिए किस तरीके का एक हमारा ट्रेंड रहना चाहिए। कल मतलब ट्वेंटियथ ऑफ अक्टूबर, ठीक है। और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ हम देखते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे अभी अगर हम देखें एक ट्रेंड जो था वो ऊपर की साइड था, मार्केट कंटिन्यू कर रहा था। यहाँ थोड़ी करेक्शन आने की कोशिश हुई, यहाँ पर मार्केट ने एक बढ़त दिखाई, बढ़त से पहले ये प्राइस ये ब्रेक नहीं कर पाया और यहाँ पर हमें एक सेलिंग देखने को मिली। यहाँ एक प्राइस था तेईस हज़ार दो सौ पचास ये ब्रेक हुआ। एकदम से इंट्राडे में एक प्राइस मिला था सिर्फ ढाई सौ पॉइंट का। आ, फिर उसके बाद जो ओपनिंग हुई नेक्स्ट डे वो ऊपर हुई, आज जो ओपनिंग हुई वो ऊपर हुई। अभी करंटली मार्केट काफ़ी ऊपर आ चुका है, हमारे बाइंग लेवल के ऊपर ट्रेड कर रहा है। बाइंग की एंट्री आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर हो चुकी है। और मार्केट में चाहे आप इसे इंट्राडे कंसीडर कर सकते हैं, चाहे पोजिशनल कंसीडर कर सकते हैं। देखिए पोजिशनल कंसीडर अगर आप करते हैं तो उसमें आपका जो स्टॉप लॉस है वो भी थोड़ा सा आपका बड़ा रहेगा, क्योंकि आपने पोजीशन को कैरी ओवर कर रखा है और इसमें थोड़ा सा आपका रिस्क बढ़ जाता है, गेन भी बढ़ जाता है। रिस्क आपका उस केस में बढ़ जाता है कि अगर ओपनिंग नीचे होती है तो आपको, आपके लिए वो स्टॉप लॉस नहीं रहेगा। मतलब स्टॉप लॉस ट्रिगर होता या नहीं होता वो ओपनिंग पे ही पता चलेगा कितनी बड़ी गैप अप या गैप डाउन ओपनिंग है। उसी तरीके से हमारा जो अगर गैप अप ओपनिंग होती है तो हमारा प्रॉफिट भी बढ़ जाता है। तो उस रिस्क से बचे रहने के लिए आ, कुछ ट्रेडर्स इंट्राडे में पोजीशन लेते हैं और कुछ जो होते हैं वो कैरी ओवर करके ले आते हैं। तो वो अपनी अपनी एक स्ट्रेटजी है कि आप किस स्ट्रेटजी को फॉलो करते हैं, ठीक है। आ, कहने का मतलब यह है कि हमारे बाइंग लेवल में एंटर कर चुका है इसका प्राइस और अभी ऊपर ट्रेड कर रहा है। और थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ थोड़ा सा समझते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के लेवल ब्रेक हुए थे, मार्केट एक क्रैश हो रहा था, आ, मतलब काफ़ी ज़्यादा एक डाउन ट्रेंड में था। उसके बाद ये हम एक अप ट्रेंड देख रहे हैं जो कंटिन्यू मार्केट में ऊपर इस तरीके का ट्रेंड अभी ये कंटिन्यूसली ये आ, दो ट्रेडिंग डेज हो चुके हैं कि मार्केट जो है वो ऊपर की साइड में अभी अपनी रैली दिखा रहा है, ठीक है। इस प्राइस के ऊपर बहुत स्ट्रांगली इसने अपने आप को होल्ड किया हुआ है, तो ये एक पॉजिटिव साइन है बायर्स के लिए जो उनके ट्रेड को सपोर्ट कर रहा है। मार्केट में अब सिर्फ एक ही रेजिस्टेंस बच सकता है। देखिए बीच में कहीं पर एक ये पोर्शन हो सकता था, ये हो सकता था, पर ये हुआ नहीं, ठीक है। इसे अगर एक्सटेंड करते हैं, इसके ऊपर ये अपने आप को बहुत अच्छे से मेंटेन करके ऊपर की तरफ रन करता चला गया। यहाँ पर थोड़ा सा एक कंसोलिडेशन का एक फेज़ बन सकता था, वो भी बहुत ज़्यादा टाइम के लिए सस्टेन नहीं करा। मार्केट ने एक ऊपर की साइड रन किया और जो हमारा बाइंग लेवल था उसके ऊपर फ़िलहाल इसमें ट्रेड चल रहा है। नेक्स्ट ओपनिंग कैसी होगी, गैप अप गैप डाउन, उस पर हमारी नज़र बनी रहेगी। उससे पहले हम चलते हैं एक बार डेली चार्ट्स में नज़र डालते हैं। यहाँ हम देखते हैं, देखिए दोस्तों एक जिगजैग वे में पहले ट्रेंड चल रहा था, एक बाइंग आई, बाइंग के बाद एक सेलिंग आई जो काफ़ी नीचे तक आई, उसके बाद अब फिर से ये बाइंग आने के चांसेस बन रहे हैं।
पूरी दुनिया में एक सबसे बड़ा कंसर्न है कि यूएस इलेक्शन से पहले का ट्रेंड कैसा रहेगा और इलेक्शन रिजल्ट के बाद ट्रेंड कैसा हो जाएगा। देखिए, अनसर्टेनिटी जो प्योरली जो अनसर्टेनिटी बनी रहेगी वो उस इलेक्शन के दौरान बनी रहेगी। मतलब जिस दिन काउंटिंग हो रही होगी, रिजल्ट अनाउंस हो रहे होंगे, उस दिन तक को तो आप एक मेन मान सकते हो कि किस तरीके की अनसर्टेनिटी है। उससे पहले आपको ट्रेंड काफ़ी क्लियर रहेगा कि अगर ऊपर जा रहा है तो ऊपर जाता रहेगा। ये अनसर्टेनिटी नहीं, ये आ, मतलब एक ट्रेंड बना रहता है कि मार्केट में अगर तेज़ी है तो तेज़ी बनी रहेगी, मंदी है तो मंदी बनी रहती। तो अभी फ़िलहाल मार्केट पॉजिटिवली रिएक्ट कर रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है, बाइंग प्राइस के ऊपर, बाइंग प्राइस को हमारे ट्रिगर कर चुका है, ऊपर सस्टेन कर रहा है। तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें एक अप ट्रेंड को सपोर्ट कर रही हैं और इसमें ये पूरे चांसेस हो सकते हैं। देखिए, निफ्टी में जो पिछला हाई लगा हुआ है वो ब्रेक हो सकता है। बहुत सारे ट्रेडर्स भी मैंने ऐसे देखे थे, मतलब यूट्यूब पे मैं वीडियोस देखता रहता हूँ, उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया था कि यहाँ पर शॉर्ट करो, मतलब अब नहीं, अब से भी थोड़ा सा पहले। पर मेरा शुरू से ये व्यू रहा है कि इसमें थर्टीन थाउजेंड तक के लेवल पे इसका एक नेक्स्ट रेजिस्टेंस है, वहाँ तक जाने के चांसेस इसमें बन चुके हैं। तो तेरह हज़ार के आसपास निफ्टी में जाने के चांसेस हैं। अभी अगर आप शॉर्ट सेलिंग करते हैं, देखिए इंट्राडे में कुछ आ सकती है, कुछ आपको दो तीन कैंडल आपको डाउन साइड की डेली चार्ट्स पर बनी मिल सकती हैं, पर ओवरऑल ट्रेंड अभी तक इसका ऊपर की साइड में ही है। तो आ, जितनी कोशिश हो आप बाइंग की कीजिए, मतलब मार्केट में अगर नीचे के प्राइसेस आ, आपको मिलते हैं तो वहाँ पर आप बाइंग कीजिए, पर आपको स्टॉप लॉस लेवल आपका फिर भी पता होना चाहिए कि आपको किस पोजीशन में एंटर करना है, तो उसका स्टॉप लॉस लेवल क्या होगा। ठीक है, सेम केस मैं Bank Nifty में भी एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। इसमें तीस हज़ार का लेवल तो मैं अभी एकदम से एक्सपेक्ट नहीं कर रहा, पर ये जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है ये तो बहुत नियर टर्म में ब्रेक होके इसके ऊपर twenty seven thousand six thousand के आसपास के बीच में शायद कुछ एक प्राइस रह सकता है। ठीक है, वापस चलते हैं हम एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ हम कुछ लेवल्स को समझने की कोशिश करते हैं कि कौन से लेवल्स हैं जो हमारे लिए अच्छे रह सकते हैं, मतलब as a support level. Resistance तो अभी कहीं पर नज़र आ नहीं रहा एक्सेप्ट उस प्राइस को जो इसने पिछला अपना हाई लगाया था आ, ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अबव। ठीक है, तो वो भी अभी काफ़ी दूर है, तब तक अभी ध्यान रखने की उसे ज़रूरत नहीं है। दोस्तों बाइंग है सबसे पहला प्राइस एग्जैक्ट ट्वेंटी फोर thousand. Market में अगर गैप अप ओपनिंग होती है और एकदम से मार्केट नीचे की साइड आता है, गैप अप ओपनिंग होकर अगर मार्केट ऊपर की साइड में होल्ड कर लेता है तो ये प्राइस नहीं रहेगा। ये प्राइस तब रह सकता है अगर मार्केट ऊपर ओपन हुआ और वहीं से एकदम से टर्न कर लेता है नीचे, तो ये आपका इंट्राडे का स्टॉप लॉस रहेगा twenty four thousand. Twenty four thousand trigger हुआ, एग्जैक्ट ट्वेंटी फोर थाउजेंड की मैं बात कर रहा हूँ, ट्वेंटी फोर थाउजेंड ट्रिगर हुआ, पोजीशन से बाहर निकलिए, कोई ट्रेड मत करिए, खासतौर से आ, सेलिंग का तो बिल्कुल मत कीजिए। और बाइंग में भी अगर आप री एंट्री की कोशिश कर रहे हैं तो वो आप वेट कीजिए। देखिए bank Nifty, Nifty, NSE B S, मतलब एनएससी बीएसई में जो टाइम की जो शॉर्टेज है वो थोड़ी सी एक प्रॉब्लम रहती है कि इंट्राडे में अगर आपका एक बार स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाए तो आप री एंट्री की कोशिश ना करें तो मेरे हिसाब से एक ज़्यादा अच्छा है। आपका स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ, मार्केट में बाहर बैठ जाइए, वेट कीजिए आप। और ये मैं उनके लिए बता रहा हूँ जिनकी ऑलरेडी पोजीशन कैरी करके चल रहे हैं, गैप अप ओपनिंग हुई और एकदम से मार्केट नीचे की तरफ टर्न करता है, या तो आप ऐसा कर सकते हैं गैप अप ओपनिंग हुई, अगर एक अच्छी गैप अप ओपनिंग होती है तो आप एग्जिट करके थोड़ा सा और वेट कर सकते हैं, क्योंकि अगर अच्छी गैप अप ओपनिंग होती है तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास का ऊपर का जो वो एक रेजिस्टेंस है उसे शायद मार्केट एक बार कंसिडर कर सकता है, तो वहाँ पर एक शायद थोड़ा सा एक कंसोलिडेशन देखने को मिले। ठीक है, अगर यहाँ के ऊपर जो इसका क्लोजिंग प्राइस है इसके ऊपर अगर मार्केट जाता है, वहाँ से एकदम से टर्न आता है, मतलब एकदम से टर्न का मतलब पंद्रह मिनट या आधे घंटे के अंदर अंदर नीचे की तरफ एक डाउन साइड लेता है और ट्वेंटी फोर थाउजेंड ब्रेक हो जाता है, तो आप यहाँ पर एग्जिट कर जाइए, पोजीशन में बने रहने का कोई सेंस नहीं बनेगा उस टाइम। ठीक है, एक तो ये चीज़ हो गई। दूसरी चीज़ हो गई, अगर आपको थोड़ा सा पोजिशनल वे में आपको अपना स्टॉप लॉस कंसिडर करना है तो प्राइस रहेगा twenty three thousand four hundred fifty. ठीक है, इस प्राइस को आप कंसिडर करके आप पोजीशन को कैरी ओवर करके चल सकते हैं। ये इस स्टॉप लॉस के साथ, मतलब जैसे जैसे मार्केट ऊपर जाएगा हम इस स्टॉप लॉस को ट्रेल करते चलेंगे। तीसरी चीज़, तीसरा उनके लिए जो बिल्कुल ट्रेंड के साथ चल रहे हैं, जिनका स्टॉप लॉस अभी तक ट्रिगर नहीं हुआ है, उनकी पोजीशन की जो एंट्री है वो यहाँ एक किसी लेवल में हुई है बाईस हज़ार तीन सौ के आसपास, उनका ट्रेड अभी तक कंटिन्यू है, उनका स्टॉप लॉस भी आज की डेट में बाईस हज़ार तीन सौ ही है। एटलीस्ट उन्हें ये आराम मिल चुका है कि अब अगर उनका स्टॉप लॉस ट्रिगर भी होता है तो उन्हें कोई लॉस नहीं होगा, और मार्केट में अगर ये स्ट्रेंथ बनी रहती है तो ऊपर में twenty six twenty seven thousand तक के लेवल उन्हें देखने को मिल सकते हैं। तो ये एक पॉजिटिव मैं कहूँगा एक बेनिफिट है जो जो थोड़ा सा एक पोजिशनल वे में अपने ट्रेड को लेके चलते हैं। ठीक है, इंट्राडे में थोड़ा सा रिस्क इसी चीज़ का ज़्यादा रहता है, मार्केट एक मूवमेंट दिखाता रहता है, आपका स्टॉप लॉस छोटा होता है और मार्केट में जो मूवमेंट है उसके अगेंस्ट आपको फाइट करनी पड़ती है। उसमें आपको ये भी समझना पड़ता है कि ओवरऑल ट्रेंड कैसा चल रहा है, उसमें आपको ये भी समझना पड़ता है कि इंट्राडे में ट्रेंड कैसा है।
पोजिशनल जब आप कॉल लेते हैं तो उसमें आपको सिर्फ एक ट्रेंड पे ध्यान देना होता है कि ट्रेंड कैसा चल रहा है। तो पोजिशनल ट्रेडर्स जो हैं वो हमेशा इंट्राडे ट्रेडर से थोड़ा सा एक प्लस पॉइंट में रहते हैं। तो दोस्तों फ़िलहाल तो और कोई लेवल नहीं है, आ, कुछ और समझ में आएगा तो कल हम बात करेंगे वापस। तो ये था मेरा Bank Nifty पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहिए मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।